हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे comparison between different plant groups. ठीक है, हम लोगों ने इसके पहले वाले क्लास में क्लासिफिकेशन इनका देख लिया था, किस तरह से क्लासीफाई किया गया है, और आज हम लोग देखेंगे इनमें क्या सिमिलरिटीज़ या क्या डिसिमिलरिटीज़ पाए जा रहे हैं। हर ग्रुप का अपना यूनिक फीचर है, ये हम लोग जानते हैं, और उसी को हम लोग कंपेरेटिवली यहाँ पर आज देखेंगे। तो सबसे पहला फीचर्स हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं डोमिनेंट फेज। अगर थैलोफाइट्स में यानी एल्गी की बात करें अपन, ठीक है, एल्गी की, तो एल्गी में डोमिनेंट फेज लेटर लिखा हुआ है, इससे आपको समझ में आ जाएगा, पूरा भी लिखते हैं हम लोग। कौन सी होती है? गैमेटोफिटिक। ठीक है, गैमेटोफिटिक फेज यहां पर क्या होती है? डोमिनेंट होती है। सिमिलरली आपको bryophytes में भी गैमेटोफिटिक फेज या गैमेटोफाइट डोमिनेंट स्टेज में मिलेगा। ठीक है, डोमिनेंट का मतलब यहां पर क्या है? फोटोसिंथेसिस करता होगा मल्टी सेलुलर बॉडी, या इस इधर अगर एल्गी में देखें तो यूनिसेलुलर बॉडी हो सकती है, और वो इंडिपेंडेंट होगी। फाइन। टेरिडोफाइट्स के अंदर अगर देखें तो यहां से चेंजेस हो रहा है। अब यहां पर क्या हो रही है? स्पोर प्रोड्यूसिंग बॉडी, स्पोरोफाइट, ये क्या होगी? डोमिनेंट होगी। उसी तरह से जिम्नोस्पर्म में भी आपको स्पोरोफाइट और यहां पर भी स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट, ये क्या है यहां पे? डोमिनेंट होगी। Next, ploidy of main plant body, मतलब क्रोमोजोमल ऑर्गेनाइजेशन जो होगा मेन प्लांट बॉडी के हर सेल का, या अगर एक सेल पाई जा रही है तो किस तरह का होगा। यहां पे हैप्लॉइड होगी। ज्यादातर केसेस में अगर आप लोग देखेंगे एल्गी के वेरिएशन हो सकता हो, बट ज्यादातर केसेस में आपको हैप्लॉइड बॉडी मिलेगी, यानी क्रोमोसोम्स हैप्लॉइड होंगे। इसी तरह से यहां पर भी एक सेट प्रेजेंट होगा, हैप्लॉइड होगा। इस अब यहां पर चेंज आपको मिलेगा, यहां से डिप्लॉइड कंडीशन दिखनी शुरू हो जाएगी, यानी कहां से? pteridophyte से, क्योंकि स्पोरोफाइट जो है, स्पोर प्रोड्यूसिंग बॉडी, वो डोमिनेंट हो जा रही है, तो डिप्लॉइड स्पोरोफाइट होगा, जबकि यहां गैमेट प्रोड्यूसिंग बॉडी क्या है? हैप्लॉइड है, जो डोमिनेंट कंडीशन में पाई जा रही है। डिफरेंशिएशन ऑफ बॉडी देखते हैं तो एल्गी में क्लियर कट डिफरेंशिएशन नहीं होता है, थैलस ऑर्गेनाइजेशन होता है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन कैसा है? थैलस है। bryophytes में देखें थोड़ा सा एडवांस मिलता है, बट थैलस लाइक आपको दिखाई देगा, यहाँ पे थैलस लाइक दिखेगा कुछ केसेस में, जैसे मार्केंशिया रिक्सिया केस में देखें थैलस या थोड़ा सा एडवांस हो सकता है फोलियोस टाइप का। ठीक है, फोलियोस टाइप का भी मिल जाएगा। फ्यूनेरिया वगैरह में आप देखें तो वहां लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, लेकिन ट्रू स्टेम लीव ये सारे इन दोनों ही केस में क्या है? एब्सेंट है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जब आप जाके देखते हैं, यानी डिफरेंशिएशन ऑफ बॉडी जब देखते हैं। टेरिडोफाइट्स के केस में देखें तो यहां पर आपको वेल डेवलप्ड मिलेगा। ठीक है, यहां पे भी वेल डेवलप्ड है, gymnosperm में भी वेल डेवलप्ड है, और angiosperm में भी वेल डेवलप्ड है।
Fine, next root, stem और लीफ यहां पे क्लियर कट आपको नजर आएंगे और वेल डेवलप्ड होंगे, ट्रू कंडीशन में प्रेजेंट होंगे। क्यों? क्योंकि वैस्कुलर टिश्यू यहां से स्टार्ट हो जाता है pteridophyta से। तो यहां पे आपको रूट भी मिलेगा, स्टेम भी मिलना है और लीफ भी मिल रही है, और सभी क्या हैं, ट्रू हैं, है ना। इसी तरह से यहां पे भी रूट, स्टेम और लीव्स, यहां पे भी रूट, स्टेम और लीफ प्रेजेंट होगी। नेक्स्ट आते हैं वैस्कुलर बंडल की बात करते हैं या वैस्कुलर टिश्यूज की बात करते हैं। तो वैस्कुलर टिश्यूज इनमें टोटली एब्सेंट है, थैलस ऑर्गेनाइजेशन है, सिंपल ऑर्गेनाइजेशन तो एब्सेंट, यहां पे भी आपको एब्सेंट मिलेगा, इसलिए इनकी हाइट बहुत ज्यादा नहीं होती, जबकि pteridophyte से आपको हाइट मिलना स्टार्ट हो जाएगी प्लांट्स की। तो यहां पर क्या है, प्रेजेंट है, यहां पे प्रेजेंट है, और सबसे एडवांस वैस्कुलर टिश्यू कहां प्रेजेंट है, यहां पर प्रेजेंट है। इनका जिम्नोस्पर्म से भी एडवांस होता है vascular tissue. Nature of spore, जो स्पोरोफिटिक कंडीशन आते हैं, जैसे अगर thallophyte में देखें तो जाइगोट ही स्पोर्स का प्रोडक्शन कर रहा है, तो स्पोर्स किस तरह से होते हैं, अगर स्पोर्स आ रहे हैं तो वो होमोस्पोरस कंडीशन होगी। किस तरह की, होमोस्पोरस, मतलब सारे स्पोर्स सिमिलर टाइप के होंगे। किस टाइप के, सिमिलर टाइप के, शेप के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं अपन लोग। ओके, bryophyte में भी होमोस्पोरस कंडीशन होगी, और pteridophyte में दोनों तरह के, कुछ टेरिडोफाइट्स ऐसे हैं जो दो अलग-अलग तरह के स्पोर्स बनाते हैं, स्मॉल माइक्रोस्पोर्स और जो लार्ज होते हैं उनको हम लोग मेगा स्पोर्स कहते हैं। माइक्रोस्पोर्स मेल गैमेटोफाइट बनाता था और जो लार्ज वाले स्पोर्स होते थे वो फीमेल गैमेटोफाइट यानी मेगा स्पोर्स फीमेल गैमेटोफाइट बनाते हैं। तो यहां होमोस्पोरस और हेट्रोस्पोरस दोनों ही कंडीशन पाई जा सकती है, कहां, टेरिडोफाइट्स में। लेकिन जिम्नोस्पर्म में एकदम पैटर्न चेंज होगा, अब सारे के सारे यहां पर क्या मिलेंगे, हेट्रोस्पोरस होंगे, जबकि यहां पर भी सारे के सारे हेट्रोस्पोरस। भाई जो चीजें सारे ग्रुप में आपको ना मिले वो सारी फीचर्स आपको angiosperm मिलेंगे, जिनको सबसे सक्सेसफुल और सबसे मॉडर्न और एडवांस प्लांट के नाम से हम लोग जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं सीड एंड कवरिंग। तो यहां सीड और कवरिंग की बात ही नहीं हो रही है, है ही नहीं, एब्सेंट है, यहां पे भी एब्सेंट है और यहां पे भी एब्सेंट है। ठीक है, इसलिए इनको नॉन स्पर्मोफाइटा भी हम लोग कहते हैं, जबकि जिम्नोस्पर्म और angiosperm जिनमें सीड प्रेजेंट होता है इनको हम लोग स्पर्मोफाइटा कहते हैं। लेकिन थोड़ा सा चेंज मिलेगा कि सीड तो प्रेजेंट है बट जो कवरिंग होगी वो एब्सेंट होगी। ठीक है, मतलब सीड के ऊपर कवरिंग की बात, सीड कोट की बात नहीं कर रहे अपन लोग, फ्रूट्स की बात कर रहे हैं, फ्रूट वॉल की, वो जिम्नोस्पर्म में एब्सेंट होगी, angiosperm में दोनों ही प्रेजेंट हैं।
यानी सीड और उसके ऊपर फ्रूट कवरिंग, यानी ओवरी वॉल जो होती है वही फ्रूट वॉल में कन्वर्ट हो जाती है या ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ पे ओवरी नहीं प्रेजेंट होती है, ओव्यूल प्रेजेंट होता है जिससे सीड में कन्वर्ट होगा, है ना। अगला आता है पॉइंट या फीचर्स को देखते हैं, फ्लावर एंड फ्रूट्स। तो फ्लावर और फ्रूट्स सीधे लिख देंगे, सब में एब्सेंट है यहाँ पे, सब में का मतलब एंजियोस्पर्म को छोड़कर सब में एब्सेंट है। लेकिन यहाँ पर क्या है, दोनों ही प्रेजेंट होंगे, फ्लावर भी जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसके अंदर स्टेमन और कार्पेल प्रेजेंट है, मेल और फीमेल पार्ट, और, अ, उसी से आगे चलकर फ्रूट भी बन रहा है, ओवरी जो है। तो फ्लावर एंड फ्रूट्स सब में एब्सेंट है, लेकिन यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट है, इसीलिए इनको हम लोग फ्लावरिंग प्लांट, फ्रूटिंग प्लांट के नाम से भी जानते हैं। लाइफ साइकिल पैटर्न देखते हैं तो ज्यादातर जो थैलोफाइट्स हैं वो तीनों तरह की लाइफ साइकिल आपको दिखाएँगे, ठीक है। वो ऐसा नहीं है कि एक ही क्लास है वो सारे हैप्लॉन्टिक ही रिप्रेजेंट कर रहा है या डिप्लॉन्टिक ही रिप्रेजेंट कर रहा है या हैप्लोडिप्लॉन्टिक रिप्रेजेंट कर रहा है, दोनों ही केस हो सकता है। यहां पे हैप्लोडिप्लॉन्टिक, हैप्लॉन्टिक पहले लिख लेते हैं, हैप्लॉन्टिक, हैप्लॉन्टिक, स्पेलिंग मिस्टेक सही कर लेते हैं, हैप्लॉन्टिक, ठीक है। कुछ केस में आपको डिप्लॉन्टिक और कुछ केस में हैप्लोडिप्लॉन्टिक, तीनों ही मिलेगी। आप लाइफ साइकिल वाला लेक्चर जाके देखिएगा तो वहां पर हैप्लोडिप्लॉन्टिक है ना, हैप्लोडिप्लॉन्टिक, हैप्लोडिप्लॉन्टिक। तो मैं क्या कह रहा था कि लाइफ साइकिल वाले, अ, लेक्चर में जाके देखिएगा तो तीनों के एग्जाम्पल आपको मिल जाएँगे एल्गी के, कि फ्यूकस जो है वो कौन सा शो कर रहा है, एक्टोकार्पस किस तरह से, और ज़्यादातर ग्रीन एल्गी कौन सा शो कर रहे हैं, तो वेरियस हो सकता है यहाँ पे। ब्रायोफाइट में आपको हैप्लोडिप्लॉन्टिक मिलेगा, यहाँ पे क्या हैप्लोडिप्लॉन्टिक मिलेगी, इस केस में भी हैप्लोडिप्लॉन्टिक मिलेगी, बट डोमिनेंट फेज अलग हो जाएगा। ये दोनों क्या इंटरमीडिएट कंडीशन है, बट डोमिनेंट फेज दोनों जगह पर अलग हो जाएगी। यहाँ पे स्पोरोफिटिक फेज क्या होगी, वो डोमिनेंट होगी, यानी डिप्लॉयड फेज डोमिनेंट हो जाएगी, जबकि यहाँ पर क्या होगी, हैप्लॉइड फेज डोमिनेंट हो जाएगी, गैमेटोफिटिक फेज डोमिनेंट हो जाएगी। जिम्नोस्पर्म में देखते हैं तो यहाँ पे डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, और यहाँ पर भी जितने भी सीडेड प्लांट हैं, ठीक है, जिनको हम लोग स्पर्मेटोफाइटा के नाम से जा रहे हैं, उनमें आपको डिप्लॉन्टिक मिलेगी। Double fertilization unique feature in angiosperm, सब जगह एब्सेंट है, यहाँ पे भी एब्सेंट है, थैलोफाइट में नहीं है, ब्रायोफाइट में भी नहीं है, और pteridophyte में भी नहीं है, और ना ही जिम्नोस्पर्म में है। हालाँकि इंडोस्पर्म बनता है, ध्यान रखिएगा, लेकिन यहां पर पाया जाएगा डबल फर्टिलाइजेशन, है ना। एक फर्टिलाइजेशन को हम लोग सिंगैमी कहते हैं जिससे जाइगोट बनता है, और दूसरा वाला जो फर्टिलाइजेशन होता है उसको हम लोग ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं, जिससे न्यूट्रिटिव टिश्यू या एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है। एक बात और, अ, जो मैंने पहले बताई थी, फिर से बता देता हूं कि ये जो तीन कैटेगरी है, इन तीन कैटेगरी को हम लोग किस नाम से जानते हैं, Thallophyta के नाम से, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनमें वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होता है। इवॉल्व कहां से होता है, शुरुआत कहां से हुई? Pteridophyte से। उसी तरह से जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म को, यानी कि यहां इन दोनों को हम लोग कंसीडर करते हैं, कंसीडर क्या मानते ही हैं स्पर्मेटोफाइटा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनमें सीड प्रेजेंट होता है। स्पर्मा मतलब सीड और फाइटा मतलब प्लांट। तो ये एक कंपैरेटिव हम लोगों ने आज देख लिया लेक्चर। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ और पढ़ेंगे, तब तक के लिए आप लोगों का शुक्रिया। हाँ, एक बात और कहनी है, अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर से आप लोगों का शुक्रिया।